हेलो दोस्तों, राम राम खम्मागणी। स्वागत है आपका Rangeela Rajputana यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम आपको घुमाने ले जा रहे हैं त्रिवेणी धाम, जहां पे त्रिवेणी धाम का जो मेला लगता है उसकी डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले यहाँ की लोकेशन की बात करें तो ये एन एच अड़तालीस है, जो शाहपुरा से लगभग 10 किलोमीटर दूर त्रिवेणी धाम स्थित है और त्रिवेणी धाम से 10 किलोमीटर आगे अजीतगढ़ है, यानी कि अजीतगढ़ से पहले त्रिवेणी धाम पड़ता है। तो ये जो खाटू श्याम जी वाला रास्ता जाता है ना, उसके ऊपर होता है और इसकी लोकेशन यह होती है ऊपर से। यह त्रिवेणी धाम का मुख्य द्वार आता है, जो मेले के दिन भक्तों का यहाँ पे तांता लगा रहता है। लाखों की संख्या में यहाँ पे श्रद्धालु पधारते हैं। त्रिवेणी धाम के और भी पूरे वीडियो हमने कवर किए हैं, वो चैनल पे अपलोड हैं, आप जाके देख सकते हो। तो जो मुख्य द्वार है उससे राइट साइड में पहले दो जलाशय का निर्माण किया गया है। तो उस समय हमने यहाँ पे शूट किया था और उसके बाद भी हमने यहाँ पे शूट किया था। तो बनने के बाद वो कुछ इस प्रकार हैं। तो आप यहाँ पे स्विमिंग पूल की पूरी सुविधाएं ले सकते हो। इन जलाशयों में गंगा जल को भरा गया है ताकि यहाँ पे पवित्र स्नान किया जाए। और मुख्य गेट के लेफ्ट साइड में आता है अवधपुरी, जो आप सीन देख पा रहे हो ये अवधपुरी का है। यहाँ का जो त्रिवेणी धाम का नज़ारा है उसमें सबसे बेस्ट नज़ारा आता है अवधपुरी का, क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा हरे भरे पेड़ों से सजाया गया है और इसका रात्रि नज़ारा कुछ अलग ही होता है। ऐसे लगता है कि मानो यह अवधपुरी नहीं है, ये है जन्नतपुरी। कुछ इस प्रकार होता है ये नज़ारा। ये सामने वाला मंदिर है, बहुत ही अच्छे तरीके से सजाया जाता है। और इसके साइड में एक और मंदिर बना हुआ है, ये भी बहुत भव्य है, अंदर से बहुत ही बड़ा है। त्रिवेणी धाम में लक्खी मेले का आयोजन जो होली के दूसरे दिन आता है, बहुत ही लंबे समय से यह लगातार लग रहा है, जो प्रतिवर्ष इसका आयोजन किया जाता है। और यहाँ पे आसपास के और बहुत ही दूर दूर के लोग पधारते हैं, यहाँ पे दर्शन करते हैं, यहाँ पर मनोरंजन करते हैं। यहाँ पे बनी हुई प्राचीन सीताराम महायज्ञ के लिए यज्ञशाला है, जो कुछ इस प्रकार है। ये सीन यज्ञ के समय यहाँ पे लिया गया था, जो यहाँ पे जो और यज्ञ के दौरान यहाँ पे परिक्रमा करते हुए जो लोग हैं, जो यज्ञ के अंदर बैठेंगे, उनका सीन लिया गया है। और ये बहुत ही बड़े क्षेत्रफल में फैली हुई है। यहाँ पे एक समय में एक हज़ार आठ जोड़ों का यहाँ पे यज्ञ किया गया है। और यहाँ पे भीड़ जो लगती है बहुत ही खतरनाक होती है, देखने लायक होती है, बहुत भयंकर होती है। तो आप आओ जब भी तो अपने बच्चों का विशेष ध्यान रखिए, अपने बड़े बुज़ुर्गों का ध्यान रखिए और आनंद में घूमिए, क्योंकि यहाँ पे किसी प्रकार की अव्यवस्थाएं नहीं होती है। सभी भक्त एक दूसरे का सहयोग करते हैं, एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते हैं। और ये है मुख्य मंदिर।
मुख्य मंदिर का पूरा अंदर का शूट हमने एक वीडियो में शूट किया है जो लगभग 38 मिनट का है, आप उसको देखिए। पूरा त्रिवेणी धाम उसके अंदर कवर किया गया है। और सबसे पहले अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम चलते हैं उस तरफ जहाँ पे लगता है मेले के लिए बच्चों के लिए आनंद हो, परमानंद हो, झूले हो, खिलौने हो और बहुत ही ज़्यादा ऐसी चीज़ें जो आपको देखते ही लुभाने लायक होंगी। तो यह बच्चों के लिए छोटी ट्रेन बनाई गई है जो यहाँ पे घूम सकते हो। यहाँ पे अलग-अलग टाइप के झूले मिलेंगे। और ये है त्रिवेणी धाम का रात्रि सीन जो बहुत ही बिरले लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेंगे, क्योंकि जो सबसे ऊंचे झूले में झूलता है उसी को ये चीज़ें नसीब होती है। फिर ये सब देखने के लिए हमने सबसे ऊंचे वाले झूले पे झूलने का निर्णय लिया। तो अब हम चलते हैं ऊंचे वाले झूले पे।
झूले का आनंद लेते हुए साथ में मेरे दोनों दोस्त, ये रवि भाई और अरे भाई शंकर देखो इधर थोड़ा तनिक
बड़े वाले झूले में झूलने का बहुत आनंद आया, लेकिन अगर आप बच्चों के साथ झूलना चाहो तो विशेष ध्यान रखिए। लेडीज़ अगर झूलना चाहती हैं तो अपने बालों का विशेष दुपट्टे वगैरह का ध्यान रखिए, क्योंकि कई बार ऐसी दुर्घटनाएं देखने को मिल जाती है। तो ये है अलग-अलग टाइप के झूले और ड्रैगन वाला झूला वो बहुत ख़तरनाक लगता है। हमने उसमें भी झूला था, वो दिखाते हैं हम आपको। यहाँ पे छोटे मोटे नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए छोटी छोटी ट्रेन मिलेगी जहाँ पे वो अपने आनंद का लुत्फ़ उठा सकते हैं। ये है सुदर्शन चक्र के समान एक नया झूला जिसमें झूलने का क्या आनंद आएगा, क्या मज़ा आएगा। त्रिवेणी धाम के लक्खी मेले की ये विशेषता है कि यहाँ पर जाने वाले लोग हैं वो अपने बच्चों की जिनकी शादियाँ होने वाली हैं वहाँ पे सगाई फ़िक्स किया करते हैं। वहीं पे एक दूसरे को देखा करते हैं लड़का लड़की, और वहीं पे जो शादियों का संगम है वहीं पे फ़िक्स किया जाता है। यहाँ के आसपास रहने वाले लोग जिनकी उम्र 40 या 50-60 साल है, उनकी सगाई जो है त्रिवेणी धाम के मेले में ही हुई होगी। तो जिन जिन की सगाई त्रिवेणी धाम के मेले में हुई है या जिनको देखने के लिए त्रिवेणी धाम बुलाया गया है, वो कमेंट्स करके बताइए कि कौन-कौन है वो।
पास में ही ब्रह्माणी माता का मंदिर है, उनके भी हमने दर्शन किए हैं ऊपर जाके। तो ऊपर जाने के लिए सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, तो आप लोग आराम से जाइए, आनंद लीजिए और वहाँ से पूरे त्रिवेणी धाम का नज़ारा बहुत ही मनमोहक दिखेगा, जो अरावली की पहाड़ियों में बसा हुआ है। ऊपर से जो सीन दिखेगा मज़ा आ जाएगा। ये देखिए कितना शानदार त्रिवेणी धाम लग रहा है।
ब्रह्माणी।
ब्रह्माणी माता का मंदिर अंदर से इस प्रकार होगा। आप दर्शन कर लीजिए, क्योंकि भीड़ में आप लोगों को अंदर जाने की इजाज़त नहीं होगी। तो वीडियो कैसा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट्स करके ज़रूर बताना। धन्यवाद।